चार राज्यों में जीत के बाद में देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi पहुंचे हैं अपने गृह राज्य में और यहां पर होना है एक भव्य रोड शो। उसकी तैयारियां भी देखने को मिल रही है। इस वक्त अहमदाबाद की सड़कों के ऊपर देखिए जगह जगह इस तरीके से होर्डिंग्स लगे हुए हैं और जो BJP के कार्यकर्ता हैं वो सड़कों के किनारे जुटने शुरू हो गए हैं। देखिए यहाँ पर हम जहां पर मौजूद हैं यहाँ पर BJP के कई कार्यकर्ता जुटे हुए हैं। इन लोगों से बात करते हैं कि प्रधानमंत्री के यहाँ आने का इनके लिए क्या मतलब है। आज प्रधानमंत्री यहाँ पर पहुंच रहे हैं, आप लोगों के लिए क्या मतलब है? क्योंकि चार राज्यों में जो जीत हुई है, जीत का जश्न अहमदाबाद में,
जीत का जश्न अहमदाबाद में मनाया जाएगा। हमारे माननीय नरेंद्र भाई modi उनके वतन में आ रहे हैं। गुजरात मॉडल जो पूरे देश में उन्होंने लागू किया है और यूपी की जनता ने, हमारे नरेंद्र भाई ने जो नारा दिया था यूपी प्लस योगी उपयोगी, वो साबित किया है और मां भारती को परम वैभव को ले जाने के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं।
तो क्या कहेंगे कि वो जो जीत का जश्न है वो यहाँ पर मनाया जाएगा और यहाँ से जो विधानसभा चुनाव होने उनकी तैयारी भी शुरू है।
यस, तैयारी हमारी पूरी शुरू है और
पूरी तैयारी है और आज पूरी तैयारी है और ये भी जश्न ही है हमारे लिए। और अब आने वाली विधानसभा की चुनाव इलेक्शन के लिए भी modi जी को बहुत।
हम सिर्फ
अच्छा, प्रधानमंत्री के यहाँ आने का क्या मतलब है आप लोगों के लिए? क्योंकि प्रधानमंत्री जब भी यहाँ पर आते हैं रोड शो होते हैं, कार्यक्रम होते हैं, क्या मतलब है?
हमारे देश का बहुत विकास किया है और हमारा गौरव है और उनके लिए हम स्वागत के लिए सब तैयार है। और अगली विधान।
अच्छा, स्वागत के लिए तैयार है। किस तरह से आप लोग, क्या कुछ कार्यक्रम आप लोगों ने तैयार किए हुए हैं, कहाँ से आए हैं?
यही घाटोड़िया से आए हम, यही सीएम के विधानसभा से ही हम। हमको बहुत गौरव होता है कि हमारे बड़ा प्रधान modi यहाँ आ रहे हैं, हम बहुत खुश है। भारत माता की जय।
तो जो भाजपा के कार्यकर्ता हैं वो सुबह से ही सड़कों पर जुटने लगे हैं। प्रधानमंत्री यहां पर 10 बजे के बाद में पहुंचेंगे, उसके बाद रोड शो शुरू होगा। लेकिन देखिए कि बसेस यहां पर लग गई हैं और ये इन बसेस से जो भाजपा के कार्यकर्ता जो आसपास के इलाकों से हैं वो भी यहां पर पहुंच रहे हैं। प्रधानमंत्री के यहां पर आने का क्या मतलब है आप लोगों के लिए? चार राज्यों में जीत, उसका जश्न तो यहाँ मनाया जाएगा, और क्या होगा?
बस वही विजयोत्सव उजान का है और कुछ नहीं।
और उसके अलावा अभी जो है साल के अंत में जो है विधानसभा चुनाव होने
अगला इलेक्शन आ रहा है ना, उसका घंटनाद करने का है।
की भी तैयारी।
विधानसभा जो चुनाव आ रहा है उसमें इस बार भी गुजरात में भाजपा की काफी लीड सीटें आएंगी और कांग्रेस नेस्तो नाबूद हो जाएगी।
तो फिलहाल भारत माता की जय के जो नारे लग रहे हैं, जो भाजपा के कार्यकर्ता हैं वो इस वक्त जो है पूरे जोश में नजर आ रहे हैं। और हो भी क्यों ना, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi बाद में बने हैं, पहले यहाँ के जो है मुख्यमंत्री थे, यहाँ से चुनाव लड़ रहे थे और जब भी प्रधानमंत्री यहाँ पर आते हैं कुछ इसी तरीके का जश्न देखने को मिलता है अहमदाबाद और गुजरात में सड़कों पर। सहयोगी कैमरा पर्सन नवीश पांडे के साथ अंकित गुप्ता, ABP news, Ahmedabad.